Hello friends, welcome back to our YouTube channel all in one two point zero. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ M A English literature का एग्जाम पेपर कैसे आता है। आप लोगों ने पहले देखा होगा और अगर नहीं देखा है तो इस वीडियो में देख देखने के बाद आपको दिख जाएगा, समझ में आ जाएगा किस प्रकार से आता है। और इस एग्जाम में फ्रेंड्स अनसीन पैसेज किस प्रकार से लिखना होता है वो स्पेशली मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या लिखना होता है उसमें। तो चलिए बना रहिए हमारे साथ, इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा ये है M A English literature के फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर, जो कि आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, साफ साफ दिख रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। तो अब इसमें अनसीन पैसेज कहाँ आते हैं वो आप देख लीजिए। ये है इस साइड, जब आप इसको टर्न करोगे तो आपको यहाँ दिख जाएगा नीचे साइड, यहाँ ये है अनसीन अनसीन पैसेज जो है दिख रहा है, ठीक है। और यहाँ पे इस साइड ये है ऊपर। तो इसमें फ्रेंड्स आप पढ़ सकते हैं यहाँ जो भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ क्या लिखा है। Explain with the reference to the context any of two following passage. यानी कि फ्रेंड्स टू जो पैसेज होते हैं उनको आ, उनका कॉन्टेक्स्ट और रेफरेंस लिखना होता है, ठीक है। तो इनका हमें क्यूबी में से लिखना होता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे लिखना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये है drama M A English literature का पेपर, आप देख ही सकते हैं। और उसके बाद ये क्यूबी है, तो इसी का ये रेफरेंस इसमें जो पैसेज थे पेपर में मैं आपको दिखाना दिखा दिया मैंने, ये हैं फर्स्ट और सेकंड पेज पर। अब मैं इसी के आपको इस क्यूबी में वो दिखाना चाहता हूँ कि किस प्रकार से क्यूबी में आपको मिलेंगे और किस प्रकार से लिखना है। तो ये आप मैं स्टार्ट करता हूँ, ओपन करता हूँ। तो आप देखेंगे कि आपको सेकंड पेज पर ही मिलेंगे। ये इधर पहले ये सिलेबस दिया गया है और उसके बाद यहाँ पर दिया गया है ये फर्स्ट में ही स्टार्टिंग पर ही, ठीक है। तो आप देख सकते हैं सोफोक्लेस ओडिपस रेक्स की ये वो है पोयम, उसी का ये कॉन्टेक्स्ट और रेफरेंस दिया गया है। तो आप देख सकते हैं पहले ये पैसेज दिया गया है स्टार्टिंग पर। अब ज़रूरी नहीं कि जो इसमें है और स्टार्टिंग पर वही पेपर में आए, बीच में भी से भी आ सकता है कहीं से भी, क्योंकि काफ़ी सारे पैसेज दिए गए हैं उसमें और अलग अलग चैप्टर से दिए जाते हैं। जिस प्रकार से अपन ने हाई स्कूल और इंटर में पढ़े होंगे हिंदी में, उसी प्रकार से इधर से भी दिए गए हैं, इधर से भी दिए गए हैं। तो आप सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पर समझ लीजिए कि इतना एग्ज़ाम में उसमें पेपर में आएगा, ठीक है। उसके बाद आपको ये यहाँ लिखा दिखाई दे रहा होगा रेफरेंस टू the context, इसी को अपन को उसमें लिखना है, ठीक है। ये उसके बाद ये लिखा है एक्सप्लेनेशन।
उसको भी लिखना है। तो पहले हमको ये याद करना होता है, थोड़ा समझना होता है कि जो पैसेज दिया गया है वो किसका है, किस राइटर का है और किस चैप्टर का है, वो ध्यान रखना होता है, ठीक है। तो जैसे ये ओडिपस रेक्स का है तो ये हमें ध्यान रखना है, ये रेफरेंस टू the context है, उसमें हमको ये लिखना होता है कि ये किसके बारे में बताया गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि इसमें दिया गया है जिस प्रकार का पैसेज सेम सेम नहीं है पर उसी प्रकार का पैसेज इसमें है, पर टॉपिक और लाइंस अलग हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें रेफरेंस टू the context में लिखा हुआ है these lines have been taken from the, और चैप्टर का नाम लिखा हुआ है है ना, Oedipus Rex composed by the Sophocles. इसी प्रकार से जो भी पैसेज आपके एग्जाम में आता है पेपर में, तो उसको रेफरेंस टू the context डाल के हमको ये बात लिखनी होती है कि ये जो लाइनें हैं, ये जो पैसेज है वो किस टॉपिक से और किस राइटर के द्वारा लिया गया है, ये चीज़ हमको लिखना होता है, ठीक है। और उसके बाद ये एक्सप्लेनेशन में हमको ये लिखना होता है कि हम ये जो लाइनें हैं इन लाइनों में किसकी बात की गई है, लव की बात की गई है, रिवेंज की बात की गई है, कोई ट्रेजिडी है उसकी बात की गई है, या फिर कोई नेचुरल बात की गई है, पोएम, या फिर किसी की हिस्ट्री बताई गई है, जवाहरलाल नेहरू हैं या फिर पंडित अंबेडकर जी हैं, कलाम हैं, इनकी कोई ऑटोबायोग्राफी बताई गई है। इस प्रकार से चीज़ हमको लिखना होता है। और ये सभी पेपर, चार पेपर होते हैं, पोएट्री, ड्रामा, फिक्शन, प्रोस, सभी में आता है और सभी में से ये लिखना होता है होता है ठीक है। रेफरेंस टू the context और एक्सप्लेनेशन। और उसके बाद बाकी के जो एग्ज़ाम बाकी के जो होते हैं वो क्वेश्चंस होते हैं, बाकी के आप लिख ही सकते हैं, बारह बारह नंबर के होते हैं, ठीक है। तो उसको आप आराम से लिख सकते हैं। और फ्रेंड्स, आपको अगर कोई भी प्रकार की कोई भी और चीज़ आप पूछना चाहते हैं ma english से रिलेटेड, तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। But friends, most important thing एक मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप इंग्लिश ग्रामर नहीं आती है आपको और वोकैब्स नहीं आती है तो आप english literature करने से कोई प्रॉफिट नहीं होगा। तो इसलिए मैं आपको ये सजेशन देना चाहता हूँ और बताना चाहता हूँ कि जितने भी मैं वीडियोज़ अपलोड करता हूँ इंग्लिश ग्रामर के, तो आप उनको देखा करें, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और कोई स्पेशल वीडियो आप मुझसे चाहते हैं तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दें जिनको भी आप आ, शेयर करना चाहते हैं। और तब तक के लिए thanks for watching, keep smiling, keep laughing, thank you.